अगर देश में तीसरी बार मोधी सरकार बनती है तो आप एक और चुनाओ के उमीद मत कीजिएगा आपके सामने देश का जो सम्विधान और नक्षा है वो पूरी तरह से बदल जाएगा इसको पहचान भी नहीं सकते आप लाल के ले से हेट स्पीच सुनेंगे पूरा खुला खेल हो जाएगा जो बहुत ही खतरनाक है जो आज मनिपुर में हो रहा है वो कहीं भी हो सकता है किसानों या फिर लद्दाग जैसा हाल पूरे देश में होने वाला है ये दावा है केंद्री वित्मंत्री निर्मला सीतरमन के पती और नामी अर्थशाष्त्री परकला प्रभाकर का एक इंटर्विव में जब उनसे सवाल किया गया कि अगर तीसरी बार मोधी सरकार बनती है तो देश का क्या हाल होगा जिसके जवाब में उन्होंने बीजेपी को जम कर सुना डाला इससे पहले भी इलेक्टोरल बॉंड के मामले में उन्होंने कहा था कि भविश में इलेक्टोरल बॉंड के मुद्दे को खूब उठाया जाएगा सब समझ रहे हैं कि ये सिर्फ भारत का ही नहीं बलकि दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम है देश के मतदाता सरकार को इस घोटाले की सजा जरूर देंगे इसके लावा परकलब प्रभाकर ने मोधी सरकार की अर्थ व्यवस्ता पर भी सवाल उठाया था साल 2019 में दा हिंदू अकबार में छपे एक लेक में उन्होंने कहा था कि देश की अर्थ व्यवस्ता मुश्किल हालात में है बाजबस सरकार के पास अर्थ व्यवस्ता को लेकर कोई रोड़ बैप नहीं है इससे बाहर निकलने के लिए बीजेपी को पीवी नर्सिमहाराओ और मन्मुहुन सिंग के आर्थिक मॉडल को अपनाना चाहिए आपके जानकारी के लिए बता दे कि वितमंत्री निर्मला सी तर्मन के पती परकला प्रभाकर जाने माने अर्थ शाष्ट्री है वो आंद्रप्रदीश सरकार की संचार सलाकार रह चुके हैं लंदन स्कूल ओफ एकनॉमिक्स के फेलो रह चुके हैं प्रभाकर जो है आर्थिक मुद्दों पर लंबे समय से लिखते रहे हैं इसके साथ थी वो The Crooked Timber of New India नाम से एक किताब भी लिख चुके हैं